नमस्कार दोस्तों, आइए आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों पनीर खाने के फ़ायदे और नुकसान। जी हाँ दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है पनीर खाने के फ़ायदे और नुकसान। शाकाहारी खाने की अगर बात आती है दोस्तों, वो भी कुछ स्पेशल बनाना हो शाकाहारी में, तो हमारे यहाँ सबसे पहले नाम आता है पनीर की सब्जी का। पनीर बनाने की विधि भी सबसे सरल है और पनीर का सिर्फ टेस्ट ही अच्छा नहीं होता है, बल्कि यह सेहत के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद मानी जाती है दोस्तों। पनीर का नाम सुनते ही आपके मुंह में पानी आ जाना एक आम सी बात है। पनीर है ही इतना टेस्टी कि अच्छे अच्छे के मुंह में पानी ला दे। स्वाद के साथ साथ पोषक तत्व जैसे protein, calcium, vitamin B two, B twelve, vitamin D paneer में मौजूद होते हैं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि आप कौन सा पनीर खा रहे हैं। जी हाँ, आप गाय के दूध का ले रहे हैं या भैंस के दूध का ले रहे हैं, जो भी हो, पनीर अगर आप ले रहे हैं तो ये फ़ायदे आपको मिलते हैं। सभी तरह के पनीर आपकी सेहत को लाभ पहुंचाते हैं और कई खतरनाक बीमारियों की रोकथाम करते हैं। चेहरे पर चमक लानी हो अगर आपको तो पनीर का सेवन करें आप। पनीर में विटामिन बी होता है। विटामिन बी के सेवन से हेल्दी और ग्लोइंग स्किन मिलती है। पनीर को नियमित रूप से अपनी डाइट में शामिल करें, आप कुछ ही दिनों में फ़र्क महसूस करने लगेंगे दोस्तों। और अगर आपके दांतों में प्रॉब्लम है, जब मजबूत दांतों की बात आती है तो कैल्शियम सबसे ज़रूरी होता है। पनीर में कैल्शियम हाई क्वालिटी में मिलता है। पनीर में लैक्टोस बहुत ही कम मात्रा में पाया जाता है। लैक्टोस एक ऐसा पदार्थ है जो खाने से निकलता है और दांतों को ख़राब करता है। पनीर सल्विया के प्रवाह को बढ़ाता है और दांतों से और दांतों से एसिड और शुगर को साफ करता है। गठिया से भी राहत देता है दोस्तों। गठिया रोग होने की सबसे बड़ी वजह बॉडी में कैल्शियम की कमी का होना है। पनीर गठिया रोग के मरीजों के लिए बेस्ट उपाय है। इस बीमारी का इलाज प्रोटीन, कैल्शियम, विटामिन और हाई क्वालिटी मिनरल्स का सेवन करना होता है इस बीमारी में, जो कि यह सभी चीज़ें पनीर में मौजूद होती हैं। हड्डियों को मजबूत बनाती है ये। पनीर कई पोषक तत्वों से भरपूर होता है। स्ट्रॉन्ग बोन्स के लिए कैल्शियम की ज़रूरत होती है और पनीर में प्रोटीन और कैल्शियम दोनों ही हाई क्वालिटी में मौजूद होते हैं। पनीर में विटामिन ए, फास्फोरस और जिंक भी पाया जाता है। विटामिन बी भी पनीर में पाया जाता है, जैसा कि हम आपको बता चुके हैं। खास तौर पर बच्चों, प्रेग्नेंट वुमेन और बुजुर्गों की हड्डियों को मजबूत करने में पनीर मदद करता है।
और अगर आपको टेंशन हो दोस्तों, रात को नींद नहीं आती या फिर आप तनावग्रस्त हैं, तो सोने से पहले आप पनीर का सेवन करें, नींद अच्छी आएगी। यह इसलिए होता है क्योंकि पनीर में ट्रिप्टोफैन अमीनो एसिड पाया जाता है, जो टेंशन को कम करने और नींद को बढ़ाने में मददगार है दोस्तों। बॉडी की इम्यूनिटी सिस्टम भी बढ़ जाती है। पनीर का सेवन करने से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है दोस्तों। रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है तो बीमारियों से लड़ने की शरीर में शक्ति आती है, पावर आती है दोस्तों। आप किसी भी बीमारी के चपेट में इजीली नहीं आ पाते हैं। पनीर खाने के नुकसान अब जानते हैं दोस्तों कि क्या-क्या होता है। अभी तक हम लोगों ने फ़ायदे के बारे में जाना, अब हम नुकसान पर ध्यान देते हैं दोस्तों। पनीर खाना सेहत के लिए फ़ायदेमंद तो है, लेकिन ज़्यादा पनीर खाना आपके लिए नुकसानदेह भी साबित हो सकता है। पनीर में हाई क्वालिटी का फैट मौजूद होता है जो कोलेस्ट्रॉल लेवल को बढ़ाता है। कोलेस्ट्रॉल का बढ़ना आपके दिल के लिए खतरा भी पैदा कर सकता है। साथ ही अगर आप वज़न कम करने की सोच रहे हैं तो आपको पनीर नहीं खाना चाहिए। कुछ देशों में रॉ मिल्क यानी कि कच्चे दूध से बनने वाले चीज़ पर रोक लगी हुई है। जी हाँ, वहीं कुछ देशों में हेल्थ एक्सपर्ट्स के अनुसार रॉ मिल्क का इस्तेमाल चीज़ में नहीं करने की सलाह दी जाती है। दरअसल डॉक्टर्स का यह मानना है कि कच्चे दूध में बैक्टीरिया होने की बैक्टीरिया होने की आशंका ज़्यादा होती है, जबकि पॉस्चराइज्ड दूध में बैक्टीरिया नहीं होते हैं। पाश्चराइज्ड दूध से बने पनीर का इस्तेमाल किया जाता है। हालांकि इंडिया में पनीर गाय भैंस के दूध से ही बनता है, जो पाश्चराइज्ड करके या फिर उबाल कर ही बनाया जाता है। चीज़ पीला क्यों होता है? चीज़ यानी कि पनीर पीला क्यों होता है? पनीर कई बार गहरा या हल्के पीले रंग का होता है। भारत में जहां गाय या भैंस के दूध से पनीर बनाया जाता है, वहां इसमें पीलापन ज़्यादा नहीं होता है। वैसे भी जानवरों के दूध से बने पनीर में पीलेपन की वजह इसमें पाए जाने वाला कैरोटेनॉइड पदार्थ है, जो फैट के कांटेक्ट में आने से पीला बना देता है। अब जहां कई जानवरों के दूध में वसा यानी कि फैट की मात्रा चार परसेंट या इससे कम होती है, जैसे कि बकरी या भेड़ के दूध के साथ कैरोटेनॉइड अपना असर नहीं छोड़ पाता है। ऐसे में इनके दूध से बने पनीर में पीलापन नहीं होता है। पनीर को कच्चा सलाद या सब्जी बनाकर किसी भी रूप में खाया जा सकता है, लेकिन इसकी सब्जी बनाते समय इसे पकाना नहीं चाहिए, वरना इसके पोषक तत्वों में कमी हो जाती है दोस्तों। तो देखा दोस्तों आप सभी ने, आज हम आप सभी के लिए पनीर के फ़ायदे लेकर के आए थे। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे दोस्तों कुछ एक ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।